गूड मॉर्निंग गाईज कैसे आप लोग सब आए होप आप लोग बहुत अच्छे होगे और गूड मॉर्निंग इसली करेंगे अभी तो गूड नाइट हो चुकी है लेकि वीडियो तो सुबह मिलने वाला है तो आप लोग को फस्ट गूड मॉर्निंग जाएगी तो आप भी खुश हो जाओगे और हमको भी अच्छा लगता है कि सुबह आपकी जो चाय का मग रहता है उसके साथ आप मेरा वीडियो देखो अना तो मुझे बहुत अच्छा रतेगा सच बता रही हूं तो दोस्तों आज का ब्लॉग सम्थिंग डिफरेंट सम्थिंग यूनिक कु कि आपको मालूम है आपकी मझी को बहुत डिफरेंट डिफरेंट शॉक हैं ही अलग अलग होona है मेरी अपनों के मुझे कुकिंग कंई शोओ सिंगिंग अंगत्या आर्टिस अ कु नएते हैं आपके सबक क्या आपको सिखाने वालग MansUST हमाई आपनोंको मालूम है देविनि अच्छा लगेगा आपनों को और अच्छा लगे और वीडियो को बिना skip करें देखना है ये चीज आप लोग ध्यान रखेगा और पटा-फट कमेंट करिएगा कि कैसा बना है लजीज है कि नहीं है यारन ये चीज जरू बताना देखने वाब यार खाने के लिए मैं अब को बुलाने को तयार हूं लेकिन आप लोग आने को तयार हो के विदीशा आजाओ आप लोग सब लोग आजाओ मोस्ट बैलकम मैं कभी नहीं घबडाती सच बतारी मैं सो जरू बस मेरी मम्मा और मैं काफ है इनफ है आईसा हम लोग सब लोग कर दो कब बनाया स नहीं बहुत पुरानी बात हैlying हम लोग 18-19 साल के रही होंगी, मैं तब की बात है, कि जब हमने 100 लोगों का खाना बनाया था, बताऊंगी एक दिन वीडियो में बताऊंगे आप लोगे, क्योंकि अभी कई लोग बोलूँगे, मैंडम फांक रही है, मैंडम लंबी लंबी दे रही है लंबी नहीं दे रही हूं कभी कि दिन मम्मी और मैं दोनों जंद शेयर करूंगी अपना आ एक्प्रियेंस कि कैसे हम लोगों ने जोंगका खाना बनाया था इस वीडियो में नहीं आप दिहाते हैं जि आप हमारी 2 इहां पर मस्ती का क्या है सब चालू और teenage пап कौन twee माट arise यह मैच वोक्स वाली स्टिक्स क्यों लगा रही है अच्छा यह फैवी कॉल का डिपबा मेरा सब मांगे काम विकारी यहां पीछे हमारी चुन्नी में छुप गई है हमारी राधी का नानी यह देखो राधी करानी होता है क्या कोई इतना शाय डेखो बाग गई हो वह दो चुन्नी में छुप के भागी यार रिक तध्क तुस अच्छे यह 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 लड़की का उसुदरेगी सब लोग आपको बुलाते हैं और आप ब्लॉग में आती नहीं अभी देखो कितना शर्मार ही है उसका फेस वह उस साइट करें वह साइट देख नहीं तयार नहीं है और नानी बुला रही है चलो जाप उसको मैं देख लूँगी उसका ट्रीटमेंट में कर लूँगी आप उ किते पुर्ती में वागी है वह यार सक्शे यह देख इसकेल तूर जाता यह बच्चों को तो कुछ आते ही नहीं है सचमेश केल फसाता और इसको वह अलमारी को लगा रही थी और प्लास्टिक का सकेल था इसमें एक्चुली मेरा पूरा आर्ट का सामान है और आपनों को मा बनाई थी घर पे कैसे बनाई थी बताऊंगी कभी आप लोगों को चलिए अभी वीडियो लंबा नहीं कर रहे हैं क्योंकि जो चीज मैंने वो मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूं आज आप लोग पूरा वीडियो देखिए कहां ध्यान से बिना स्किप करे हुए डेफिनेटली आपको आज बहुत मजा आएगा इस वीडियो में और अच्छा लगी तो लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलेगा और जो मेरे चैनल पे नहीं हैं तो प्लीज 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 सर जुका के बिनती है दिल से बिनती है चैनल आज को सबस्क्राइब करनेगे पैसे नहीं लगते हैं है ना तो चलिए चलिए वीडियो पूरा देखिए आप लो चलिए गाइस मैथी पनीर बासाला बनाना में स्टाट करती हूं तो मैथी पनीर मसाला के लिए सबसे पहले आपको बारी कटी हुई थोड़ी सी मैथी चाह थोड़ा सा चीज के क्यूबस हमने ऐसे पारिक इनको तोड़के रखा हुआ है बटर के क्यूबस और धनिया जीरा और सौफ का हमने यह पाउडर बनाया हुआ है पहले इनको धनिया को जीरे को और सौफ को सेप्रेट सेप्रेट हमने हलका सा भूंज लिया था भूंज के इनक और गरम मसाला, बारी खरी मिर्ची, लेमन जूस, कश्मीरी लाल मिर्च, हल्दी, शक्कर, और नमक स्वादा नुसार, और खसकस के थोड़े से दाने, और ये खड़ा गरम मसाला, खड़ा गरम मसाला में देख लीजी हमने साहा जीरा, और ये मैश के जो फूल आते हैं वो दा बलचीनी, और हरी लाइची, और बड़ी लाइची, तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं, दही करीब आदा कटोरी लिया हुआ है, हमने एक कटोरी मलाई ली हुए है, और थोड़ा सा अधरक लैसुन का पेस्ट, अब सबसे पहले हमने दही को लिया, दही में ये जो हमने मसा नाला बनाया था धनिया जीरा और सौफ का वो मिक्स कर देंगे पूरा, और कश्मीरी लाल मिर्च, और हल्दी, इसका एक फाइन पेस्ट बना लेंगे, मैश करकर बढ़िया, अब इसको थोड़ी देर रख देंगे, देखी अब हमारा तेल गरम हो चुका है कडाई में, तेज पत्रे डालेंगे, और ये खड़ा गरम मसाला, हलका सब भूझेंगे, फिर इसमें फ्याज डाल देंगे, फ्याज को हलका गुलावी करेंगे, प्याज अब देखिए हलकी सी फ्याई हो चुकी है हमारी, अब इसमें हम अद्रक लेसुन का पेस्ट राल देंगे, थोड़ा सा चनाएंगे, अब इसमें काजू के पीसे स्काल देंगे, और ये खसकस, जोणो चीज़े, छोड़ी देर इनको भूझेंगे, हलका गुलावी होने तर, अब इसमें यह घुबने के पीसे गल याने तफ इंखते, टमाटर हल्की हगल जाने तफ घुबना लेंगे देखी अभी हमने बढ़िया फाइन फेस्ट तैयार कर लिया है और कड़ाई गरम होने रख दी है कड़ाई में हम सबसे पहले बटर डालेंगे हम अलका सा इसको बैल्ट करेंगे थोड़ा सा चलाते हुए ताकि ये जले ना बटर बिल्कुल भी इसको चलाएंगे तो ये जलेगा नहीं बटर को पिगल जाने के बाद इसमें हम सबसे पहले हरी में चिडा लेंगे खोड़ा सा मिर्ज को भूझेंगे अब ये पेस्ट डाल लेंगे जो हमने बनाया था अब हम ये दही वाला जो पेस्ट हमने तयार किया था अब ये डाल देंगे हम इस मसाले में अब इसमें हमें मलाई डाल देंगे और इसके साथ ही ये जो चीज के पीस करेते वो डाल देंगे और ये शक्कर के दाने और लेमन जीस अब इसको हम थोड़ी देर पखने देंगे अब इसमें हम मैथी को डाल देंगे अब इसको बड़िया मिक्स करेंगे थोड़ी देर हम इसको पकने देंगे मैथी को हलका सब ढ़ाब कर कड़ाई को अब इसमें हम थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और नमक स्वादा नुसार और पनीर के पीसेश राखनेंगे हलके से प्रॉपर मिक्स करेंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे तो कि यह ज्यादा कतली नहीं बनती है हलका सा ग्रेवी इसकी गाड़ी रहती है इसलिए कम पानी डालेंगे अब इसको एक ढाक भी तेखिए अब सबजी हमारी रेडी हो चुकी है अब शबजी हमारी इसने बड़िया ओइल छोड़ दिया है और मैथी हमारी पक चुकी है अब इसको हमे एक सर्विंग बाउल में निकालते हैं तो देकिए गैस हमने इसको एक सर्विंग बाउल में निकाला और इसको बड़िया गार्निष किया है हमने क।REEम डालिये और धनिया पत्ती तो आगे के भी नोटिफिकेशन्स मिलते रहें आपको और लाइक, शेयर, कमेंट्स करना भी ना भूलिए और आप लोग भी घर पर ये रेसिपी जरूर से जरूर ट्राइ करिएगा और फिर कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करिएगा